देखिए, जनपद गोरखपुर के थाना बेलीपार में 31 दिसंबर 2022 को ग्रामीण क्षेत्र में एक युवती का शव बरामद हुआ था, जिसके चेहरे पर चोट के निशान थे। इस संबंध में तत्काल मौके का निरीक्षण उच्च अधिकारियों द्वारा करने के पश्चात पंचायतनामा की कार्रवाई होने के उपरांत, क्योंकि शव की पहचान नहीं हो पाई थी तो शव को मॉर्चरी में अगले बहत्तर घंटे के लिए रखवाया गया। जो बॉडी थी उसकी सर्च से एक रेलवे का पास बरामद हुआ, जिसमें एक व्यक्ति का नाम लिखा था और पता मुगल सराय जनपद चंदौली का था। इस लीड पर जब इसके बारे में जानकारी करने के लिए चंदौली में पुलिसकर्मी भेजे गए तो इस पास धारक की पूरी जानकारी हुई। जब उनसे इस घटना के बारे में पूछा गया तो उनके द्वारा उस युवती को अपनी पुत्री के रूप में पहचाना गया, जिनका की नाम सरिता मौर्य, उम्र करीब 24 साल है। उनके द्वारा यह भी बताया गया कि 2018 में इनकी पुत्री की जान पहचान फेसबुक के माध्यम से एक मारुति नंदन मौर्य नाम के व्यक्ति, जो कि बेलीपार थाना का रहने वाला है, जनपद गोरखपुर का, उससे हो गई थी। लड़की अक्सर उसी के साथ रहती थी। उन्हीं की पहचान के आधार पर और उनके द्वारा दी गई प्रार्थना पत्र के आधार पर जनपद गोरखपुर के थाना बेलीपार पे मुकदमा पंजीकृत किया गया और पोस्टमार्टम की कार्रवाई करवाई गई। एफआईआर के आधार पर जब मारुति नंदन मौर्य को हिरासत में लेकर पूछताछ की गई तो उसके द्वारा पूरी घटना को कबूला गया है और ये बताया गया है कि 2018 से ही उसका इस युवती के साथ प्रेम संबंध था और उसके साथ वो विभिन्न शहरों में, जैसे कि बनारस और लखनऊ में भी रहता था। कुछ समय से इनके बीच में मतभेद चल रहा था। इसके द्वारा पहले भी इसको गोरखपुर बुलाने का प्रयास किया गया, परंतु 30 तारीख को इसके द्वारा लखनऊ से युवती को यहाँ बुलाया गया। ट्रांसपोर्ट नगर से अपने मोटरसाइकिल पर उसको पूरा दिन ये 30 तारीख को विभिन्न जगह पर घुमाता रहा और रात के समय पर अंधेरे और कोहरे कोहरे का फ़ायदा उठा करके इसको खेतों की तरफ ले गया और वहाँ पे जाकर इनका आपस में वाद विवाद हुआ। उसी में इसके द्वारा इस युवती को चोट पहुंचाई गई और इसको मृत समझकर वो वहाँ से फरार हो गया। इसको अरेस्ट कर दिया गया है। अरेस्ट करके इसको जेल भेजा।